आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ राज किष्णिन बिहार में विधान सभा चुनाव की बिगुल फुगी जा चुकी है तीन चरणों में चुनाव है 28 सक्टूबर को पहले चुनाव है और इनी सब मुद्दों को लेकर के आज हम बात करेंगे कि बिहार में क्या विकास हुआ है कि सभी पार्टी अपने अपने सथर से विकास का वादा कर रहे हैं लेकिन अभी जो आज हम बात करेंगे वो सबसे बड़ी बात हम किसानों के बारे में आज हम करेंगे किसानों को क्या मिला चुकि बिहार में चुनाव है तो ऐसे में किसान को बारगेनिंग करने के कोशिस में लगे हुए हैं बिरुदी पार्टी के लोग तो हम बीजेपी के लोगों के साथ यहां पर आज हम बात करेंगे कि किसानों के साथ क्या कुछ मिला है केंद सरकार या फिर राज्य सरकार ने किसानों के लिए क्या कुछ किये हैं इन तमाम मुद्धों को लेकर के इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं बिजेपी किसान मुर्चा के परदेश रुपा देक्षे संजीप कुमार यादव हैं और भारतिय कृष्यन संधान परिशत के सदस्वी हैं चलिया हम इन से बात करते हैं और जानते हैं कि बिहार में किसानों के साथ सरकार ने क्या कुछ दिया है या फिर नहीं दिया है इसके अलावा हम किंद रस्तर पर क्रिशी अध्य देश बिल को लेकर के भी बात करेंगे सर सबसे पहले हमारा आपका स्वाग है आपको भी पूरे किसानों के और से मैं आपका अविनंदन करता हूं स्वागत करता हूं विहार में चुनाओ है तो ऐसे में सबसे ज़्यादा जो न रिंद्रभाय मोदी लगातार चुनाओं को लेकर नहीं 365 दिन बारों महिना पाचों बर्स ये सरकार गरीबों और किसानों की समर्पि सरकार है आप जितने भी योजना देखे लोक कल्यानकारी योजना लापकारी योजना सभी निर्धन असहाय गरीब गुरबा दलित मज़ बेडा लाएगा नहीं खुशाली लाएगा और खेत खलियान और ज्यादा ला लाएंगे और उनकी आय में दुगनी बरहुत्ती होगी इस भाव को लेके मानिये किसान के अपने क्रिश्ची मंत्री नरेंद्र भाई तोमर और ये सश्वी परधान मंत्री हमारे दोनों लोग के सोच से द्रिश्ची से ये किसान बिल लाया गया है किसान बिल के बारे में जो कांग्रेसी लोग बिपक्षी लोग चाये वो अकाली दलके हो चाये मायाबती जी हो ममता बनर जी हो आर जीटी की सरकार हो बंबंती लोग हो जितने लोग भी पक्षी लोग है इस बिल से इस किसानों के हित के लिए दिए के आजादी के वास लेकर और 2013 किसानों की बात हमेसा की उभॉन ही लागो कि लागो कि نہیں लागो कि क्रिशी अध्यादेश भी लाया गया है तो इसा बेल में आखिर किसानों की भलाई के लिए क्या कुछ इसमें शामिल किया गया देखिए यह अध्या देश जो तीन ठो किसान सुधार अध्या देश है एक मारकेटिंग की बात की गई है एक उत्पादक फसल की बात की गया है एक इंफ़ाय स्ट्रक्चर और कोमोडिटी एसेंसिंसिल की बात की गई है यह जो बिल लाया गया है यह MS स्वामी नाथन के द्वारा जो हरित करांती के जनक कहे जाते हैं उनके द्वारा यह दृष्टी से त्यार किया गया था और यह कांग्रेस के समय ही त्यार किया गया था लेकिन कांग्रेस ने अपने च मोदी ने इस अध्यादेश को गौड देखा कि यह अध्यादेश जो बना स्वामी नाथन का जो यह रिपोर्ट लाया गया निश्ची तोर पर किसानों के खुशाली के लिए और उन्हें लागू किया आज कुछ लोग बोल रहे हैं कि इसे मार्केटिंग समाप्त हो जागा ब माचल परदेश हो पहले क्या था कि जो भी किसान अपना फसल उपता दे थे उसका एक लिमिटेशन तरह था कि इसके बाद पैक्स के माध्यम से साकार्ता के माध्यम से आगे नहीं बेश पाते थे लेकिन परधान मंत्री ने इस बील में किसानों के लिए खुड़ा छूड कोई भी किसान अपना फसल उपता दे किसी भी मार्केट में बेश सकता है पहले ताकि आप पैक्स या बजार समितिया साकार्ता के माध्यम से बेश सकते थे उसमें क्या था कि बिचौलियों का बंडर बात होटा था जो दलाल थे जो बड़े बड़े अरहतिया लोग थे उन तो वो अरहतिया 10 रुपय का उत्पादम 12 रुपय में लेता है और हमसे 12 रुपय लेके वो 18 रुपय बे देता है तो हम खून पसीना सिचाई पटवन निकाउनी सब कुछ करें उसका मात दो रुपय किलो मिलता था लेकिन जो बिचौलिया था दलाल था अरहतिया था वो ब बाइटेब एठाए 6 रुपय प्रोफिट खाता था तो पर्धान मंती ने यह बिचोलियों को भी से हटाया डारेक्ट खुला मार्केट कर दिया और उसके करन किया वह दस रुपया का उत्पादन डारेक्ट मार्केट में ठारा रुपय बे सकता है तो इससे क्या है कि उसकी कि भी परदेश में किसी भी देश में जाके बेश सकता है इसलिए कोई दिक्कत नहीं है कुछ किसान ऐसे हैं जो पट्टा पर खेथी करने वाले जो किसान होते हैं जर्लीरी उनका आर्थिक इस्तिती काफी खड़ाव होता है तो ऐसे किसानों के लिए बिचोलिया को कैसे कि पट्टे की बात मजदूरी के बात तो ऐसे ही लोग के खुसहाली लाने के लिए एक एग्रिमेंट किया जा रहा है बड़े पुझी निवेस्कों से सैयोगी पुझी निवेस्कों से जो कल तक हमारे मजदूर किसांद चोटे-चोटे दो हेक्टेर तीन हेक्टेर एक हेक्ट पूंजी निवेसक के द्वरा और पूंजी निवेसक के द्वरा और पूंजी निवेसक मैं एक और बात बताना चाहता हूं कि इसमें बहुत रखे प्रवधान है और जितने भी प्रवधान है जितने भी लोकल ल्यानकारी उस अध्यादेश में लाया गया है सत परतीसत किसानों के लिए कहीं पड़ भी एग्रिमेंट पूंजी निवेसक को बाधा नहीं गया है किसान को सुधन्तता दी गई है अगर माली पूंजी निवेस किसानों को या मज़दूरों को अगर एग्रिमेंट करता है किसी कारण बस जो एग्रिमेंट के बाध अती बिरिष्टी अना बिरिष्टी हो जाती है या बार आ जाता है या किसी तरह की प्राकिर्टी विब्दा परती है तो उसमें फसल नुक पुझी निवेसक करेंगा। के लिधान कांदॉक लेकर पुझी निवेसक करेंगा। लेके मगांद में पुझी निवेसक सेयोगी कर्सकूराइपलिया, в Isto Rachel वह कि यहीं कुझी निवेसक क freue CAPIII cin returned. वो फसल के लिए नहीं है बहुत से किसान हमारे ऐसे हैं जो तेलहन दलहन अपने खड़ियनना में रख देते हैं उपज के बाद दौनी करते हैं उसी समय पानी बढ़ जाता है गुदाम का भी प्रभधान नहीं है तो वो जो पुझी निवेसक लोग है वो अपना वहाँ पे गोदाम भी बनाएंगे हैं और बड़े-बड़े बेरहॉस बनाएंगे ताकि जो फसल नुक्साल हो जाता है ऐसे लगबक हमारा wow 6002 पर्संट फसल नुक्सान हो जाता बेस्वों को भी दो पैसा फाईदा होगा, एक प्रस्नावर्ण आ रहा है, MSP की बात आ रही है। आप देख रहे हैं कि जितने भी बिपच्छी लोगें एक खा मुका जब जब इलक्षन आते हैं तो गुम्रा करते हैं। लोगों को एक भरं पहलाते हैं, किसानों को गुम्रा किसानों की प्रगति की बात है अगर मान लिए MSP जो लोग बोल रहें को मालूम होना चाहिए कि MSP जो है नियुंतम समर्तन मुलकाई यह कलून बनाया गया है ना मिनमम सपोर्ट प्राई उसमें अगर मान लिए कि हमारा चावल है और चावल हम 20 sì कीलो हम अग्रिमेंट करते हैं कोई कर्पूरेटर जो है यह पुझी निवेसा के किसान से अगर चाबल एग्रिमेंट करता है 20 रुपे किलो और उस समय चाबल हो सकता है अच्छा मंडी अच्छा बजार हो तो 30 रुपे किलो चला जागा तो उसको एक अफसोस होगा किसान को कि भाई हम 20 रुपे किलो चाबल बेच दिया बजार में तो 30 उपे उस इस्तिति में उस एग्रिवेंट में एक कलाउट यह भी जुरा गिया है कि अगर ज़्यादा प्रॉफिट होता है तो उस प्रॉफिट का भाग भी किसानों को दिया जाएगा बोनस दिया जाएगा है इस तरह का प्रावधान किया गिया ह आज यहाँ भी देख रहें किसानों के नाम पर जो भीचावलिये लोग जो दलाल लोग ट्रेक्टर चिलारें वो किसान नहीं है वो सुध रूप से एजेंट हैं दलाल हैं और ऐसी अरहतिया लोग आंके बजाळ में पड़धार सनक्र रहे हैं रोट पर बड़धार कर रहे है और आपको ट्रेक्टर जिला रहे हैं इसके पहले भी जब नियुन्तम समर्थन मूह लाया था 17-18 में तो आप देखे होगे कि हरियाना गुरगाओं पर लोग दूद बहा रहते हैं टमाटर फेक के रोलर चिला रहते हैं कोई भी किसान दूद नहीं बहा सकता है कि एक अमड़ित के समन होता है अगर हमारे अंगना में दूद गिर्ज व्यास गिती है तो हमारी मैया और दादी जो आंचराश से पोची का सीर पर लगा थी थी क्योंकि वो वो अमड़ित होता है अगर कोई किसान के खेत में कोई टमाटर खाने के लिए कोई बैक्ति घुस जाता है या आम खाने के लिए घुस जाता है तो ठीक है टमाटर आम खाने के लिए घुसता डाटता है लेकिन ओही किसान उसको बैठा कि उस आदमी को खिलाता भी है अदू किलो बांद के दे भी दे था किले भुगा घड़ ले दे ही है तो किसान इस भाव से जीने वाले है किसान अगर हम बात करें तो किसान सबसे ज़्यादा मौसम की मार, बार, सुखार इन सब चीजों से परशान रहती तो इस बिल में प्राकिर्तिक प्रकोप के लिए सरकार ने क्या कुछ इंकलूट किया हाँ देखिए जो किसान की अभी जो उनत्ती नहीं हो रही थी या किसान की बात सब लोग, विपक्षी लोग तो कर रहते है लेकिन गंभीरता से उस प्रस्ट का जवाब नहीं ढून पाड़े थे उस समस्या का समधान नहीं ढून पाड़े है कि कौन सी ऐसी बात है कि बकील का बेटा बकील बनता है, इंजिनियर का बेटा इंजिनियर बनता है डाक्टर का बेटा डाक्टर बनता है किसान का बेटा कोई किसान नहीं बनना चाहता है लेकिन आज परधान मंत्री ने ऐसे लोग का लियानकारी कारकरम ला हैं निवन्तम समर्थन मूल की बात करें या अग्रिमेंट की बात करें वेर हाउस की बात करें या परधान मंत्री सम्मान निधी योजना के अंतरका 6-6 हजार रुपया देने की बात करें किसान रेल चलाने की बात करें या कल तक जो डीजल पढ़ा और क्यासन तिल पढ़ा जो पटबन होता था आज बिजली पर सोलर पर हो रहा है तो इस एग्रिमेंट में प्रवधान मैंने पहले बाताया कि इस एग्रिमेंट में प्रवधान बनाया गया है कि जो भी एग्रिमेंटल है जो भी पुझी निवैसक है जो भी सयोगी है वो उनकी लाइबलेटी हो जाएगी क्योंकि फसल उत्पादन के पहले ही एग्रिमेंट हो जागा कि आज ये कातिक में जो है चना रोपा गया है तो उसके पहले ही जो है अगस्त में और सितंबर में उसमें ये पहले का आपका केरेंशियल देखकर पहले की स्थीति देखकर आउसे रेड तैय कर ली जाएगे उस के बाद बुबाई सिचाई पटबन के बाद जब तक फसल काट लिया था अगर बीच में कुछ भी किसी तरह का अती ब्रिष्ट्री अना ब्रिष्ट्री होती है तो वो लाइबलेटी वो जिम्मेबारी वो निवेसक कहोगा कि नहीं कि हमारे मजदूर किसान को गए इसमें भी किसान को सुरच्छा परदान करने के लिए चाहे वो मौसम का सुरच्छा हो या पूंजी का सुरच्छा हो या किसी भी तरह के अनव बातों की सुरच्छा हो सभी की सुरच्छा की गरेंटी एगरिमेंटल की होगी पूंजी निवेसक की होगी सरकार किसानों के लिए पूरी तरीके से पढ़ी आसरत हैं जितने भी इसमें अध्यादेश में कानून लाए गए हर तरह से टोटल किसानों के लोग कल्यानिकारी आहीत की बात की गई है यहां तक यह प्रावधान में भी है कि मान लिए कि हम 10 साल का अगरिमेंट करते हैं या 5 साल का अगरिमेंट करते हैं किसी पुद्धी निवेसक से और आपका भेवाद ठीक नहीं है आपका ट्रम कंडिशन ठीक नहीं है आप हमारे समय पर पेमेंट नहीं दे रहे हैं तो हम एग्रिमेंट तोर सकते हैं, हम पहला दुसरा साली तोर सकते हैं, इसमें कहीं कोई प्रविदान नहीं है, कि अगर आप 11 साल का अग्रिमेंट करते हैं या 5 साल का करते हैं, और किसानों प्यात्या चार होता भी रहा है, और केसान चुपचा बैठा रहा है, तो ऐसा बात करके अपना खेत खलियान में लला सकते हैं पंजाब जैसे राज जो उन्नत तनीके से मतलब तरीके से क्रिश्री का उत्पादन करती हैं और ज्यादा तर जो जनसंख्या है वहाँ पे वह ज्यादा तर मतलब किसान खेती पढ़ ही डिपेंड है तो ऐसे जो विक्सित राज है वैसे राज में सबसे यादा भी रोद होड़ा है देखिए पंजाम में लगवग 28,000 बिचो लिया है अरहतिया हैं दलाल हैं और ये लोगा अंदोलन कर रहे हैं कोई किसान अंदोलन नहीं कर रहा है कोई किसान अपने ट्रेक्टर नहीं जला रहा है का कि किसान इतना और ये लोग बरे बरे जो अरहतिया लोग है जो दलाल लोग जो किसान के रूप में रोड पर आके अंदोलन कर रहे हैं क्योंकि इनकी राजनीती बंद होने जा रही है इनकी दुकाने बंद हो जाने, इनकी पेट में दर्द होड़ा है, अड़े भाई ये जो अध्यादेश लाया गया है, ये तो कांगरिस लाया था, आपने 2013 के घुसना पत्र में इसको रखा, नहीं लागो किया, आपने 2019 के घुसना पत्र में रखा, नहीं लागो किया, क्यों लेकिन ये गरीबों के समर्पी सरकार किसानों मजदूरों की समर्पी सरकार नरेंद मोदी जी ने उन्होंने सोचा कि जब तक किसान के हाथ में एक हाथ में खुडपी और एक हाथ में किताब नहीं होगा एक हाथ में कुदाल और एक हाथ में कम्पीटर नहीं होगा हमारा किसा किसान प्रगति नहीं कर सकता है कल तक सिब लोक लुहप ने भासन देने से लोक लुहप ने बज़ट देने से किसान में खुशाली नहीं आ सकती है यह सब्टिप्स पर्धानुमंत्री ने चिंता करते हुए उनके भाव सम्मेदना को देखते हुए किसानों को योजना को गाउंगों तक पहुंचा है ये कंग्रेश्ट्रीय किसान की योजना बनाते थे और सुहर में लागू करते थे अपने पड़िवार में लागू करते थे लेकिन परधान मंतर्य ने योजना को सत परतिसत खेत खलियान मजदूर किसान के बीच में लागू किया आज आप बताईए कल तक जो हमारे किसान थे उनको बैंक में खाता नहीं था उन्होंने दब धंदन योजना और डिजिटल के माध्यम से खाता खुलबाया तो यह लोग मोलते थे खाएला पैसे नहावा चला खाता खुला बिला पैट में आज नहीं चला डिजिटल के बात करेला अब बताईए राज किसना जी अगर डिजिटल खाता नहीं होता तो आज करोना काल में लगबक 14 करोर किसानों के खातों में लगबक 83 हजार करोर रुपिया दिया गिया च्छे-च्छे-च्छे-च्छा मजदूर भाई है और जो 6,000 रुपया दो दो हजार किस करके 6,000 रुपया डाला गया वो सत परतिस्त उसके गाउं तक उसके बैंक तक पहुंचा है यही राजीब गांदी बोला करते थे भश्टाचार को नस्युकार किया कि हम 100 रुपया भेजते हैं दिल्ली से और जल्ला के खेतों किसानों में एकाउंट में पंदर रुपया पहुंचता है पचासी रुपया ना जाने कहां चला जाता है लेकिन आज पर्धान मंतरी सो रुपया भेजते हैं तो जल्ला मजदूर के किसानों को सो का सो रुपया मिलता है तो आपने देखने हो करोना के विसम पस्तित जुड़ा गिया है सरकार से मतलब बिजॉलियों को धिरे-धिरे समाप्त करने का जो पढ़िया से वह जारी है और चुनाओ के पहले क्रिश्य अद्यादेश बिल भी लाया गिया तो इसका जो बिहार चुनाओ पर हो क्या प्रभाव पड़ेगा ने के चुनाओ तो हमेशा आत और अध्यादेश बील कानूर बनाना अपने जगापड़ है तो आप आईसे में आप आईसे यार के सदस होने के नाते आपको कौनकों सा स्टेट प्रभावाइट किया गया है और इसमें क्या आप क्याम कर रहे हैं देखिए भारत सरकार के क्रिशी मंत्री नेंदर भाई तोमर जी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ और खास कर बिहार के जितने भी बरिष्ट हमारे नेता गहने सभी को अभार प्रकट करते हुए कि एक बहुत बड़ी दाईत हमें सौपा गया है और भारत में ऐसे पां देखा जाते हैं रीजन टू में माना गया है तो उसमें उत्तर परदेश बिहार और जहरकंड का दैट दिया गया है और यह भारतिये क्रिशी नेंसंधान परसद मूल रूप से किसानों के लिए काम करते हैं कि कम रकवा में कम जगह में कैसे ज्यादा फसल हो उसकी लागत क गुन्बत्ता पाज़ता कैसे बढ़े इन बातों को ध्यान करते होनी निता दिन नयы पड़ाइब करते हैं और हम वे जडियो ने परदेश को चीने हम करते हैं यह जरी वे तो हम लोग लगातार किसानों के लिए काम कर रहे हैं सरकार की जो जो योजना है और कास के सबसे ज्यादे योजना तो क्योंकि आज भी लगबग 85% किसानी है और उस 85% में भारत का GDP 16-17% किसानों द्वारा है सरकार चिंती ते कि इतनी बड़ी अबादी इतना बड़ा छेत्र होते हुए हमारा GDP का जो सयोग है कम है उसको और ज्यादा किया जाए इसलिए सरकार का एक सोच एक द्रिश्टी कि जब तक किसान खुशाल नहीं होगा भारत हमारा खुशाल नहीं हो सकता है और एक बात यह कि कि इसकरोना काल में बड़े बड़े कलकर खाने बंद हो गए बड़े-बड़े मोल बंद होगे बड़े-बड़े फैक्ट्रिया बंद हो लगब माइनस 23 परसेंट चला गिया अगर किसी ने जीटीपी बचाने का काम किया है तो वो किसानी है जो प्लस 3 परसेंट उपर ले गया है तो किसान जो है पुड़ा हमारा आर्थिक विवस्ता पे अधारित है लेकिन कांग्रेसी बामपंतिम पिपच्छी लोग ने किसान का सोसन किया है किसान की भावनाओं से खिलबार किया है किसान की योजना और बजट के नाम पर बंडर बाट किया है लेकिन परधान मंति ने गरीबों को किसानों को दलित मजदूरों को उसकी संबेदना को समझते हुए जितने भी योजना देखें अगर 165 योजना चल रही है उस 165 योजना में सबासो योजना जो है गरीब गुर्वा दलीत मजदूर किसानों की है तो उन्होंने इस बात को समझा और इस करोना काल में एक और अच्छी बात मैं अबगत कराना चाहता हूं कि जो कल तक भारत संस्कृति को भूलते चले जा रहे थे अपने प्रंपरा को भूलते चले जा रहे थे चाहे वो अरुबेदिक की बात हो जरी बूटी की बात हो मसाले की बात हो आज सब लोग आसा बड़ी निगाह से देख रहे हैं कि इसी कौन सी बात हो गई कि करोना काल में सभी की मरने की संख्या बहुत ज़ादा हो गया भारत का उन्हें बहुत कम नियुंतम से नियुंतम है उन्होंने पाया कि यहां की लोगों के अंदर प्रतिरोधक समता ज़ादा है क्योंकि जो भारतीय जरी बूटी है अरुवेदिक दवाईया है या मसाले जो खर के मैया चाची बनाती है उस बहुत ही गुनकारी लापकारी है जिसके कारण बीदेशों में डिमांड बढ़ गया इस करोना कर में तीन लाग करोड का अलग से एक्सपोर्ट का ओडर आया है और तीन लाग करोड का जड़ी बूटिये मसाला अलग से बीदेशों में डिमांड बढ़ गया तो समझ लीजे कि जो हमारे प्राचीन सब्वेता थी संस्किर्ती थी संसकार था पुडातन जो हमारा पर चलेंता वो पुना बापस आ रहा है और यहूं कह सकते हैं कि बीस्व गुरु के सरवोच पत्वरा स्थापीत करने के लिए यह सब्धान मंती लागातार दीन रात एक तो पैटिस करोड जन्ता की चिंता करते हुए बीस्व गुरु के पत्वरा नहीं चित्थ पर्टी के एकारन लगतार इसका बिरोध हो रहा है और सबसे जादा बिरोध पंजाब में भी हो रहा है चुकि पंजाब में बिचॉलियों की संक्या काफी ज्यादा है